वेलकम बच्चों, दुनिया में यह एक बहुत बड़ी विडंबना है कि दुनिया के सारे लोग अमीर बनना चाहते हैं, सुख सुविधा पाना चाहते हैं, लेकिन मेहनत नहीं करना चाहते हैं। बिना मेहनत किए वो अमीर बनना चाहते हैं। यही कारण है लोगों का कष्टमय जीवन का। वो कष्टमय जीवन इसीलिए जीते हैं क्योंकि वो मेहनत नहीं करना चाहते। इसी से संबंधित आज हम लोग एक स्टोरी पढ़ेंगे, जो इसमें आप देख रहे हैं यह बच्चा सोया हुआ है लेकिन अमीर बनना चाहता है, इसके बहुत ऊंचे ऊंचे ख्वाब हैं और किस तरह यह पूरा करता है और इसके जीवन में क्या कष्ट आता है, इससे संबंधित यह चैप्टर है। आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। यह क्लास फाइव की इंग्लिश बुक है, चैप्टर एट है। चैप्टर का नाम है The Dream. ड्रीम का मतलब होता है सपना देखना, ख्वाब देखना। तो आइए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। मैं हूं दुलारचंद दास, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, हमारे चैनल से आपको वीडियो लगातार मिलते रहेंगे, इसलिए आप लोग धैर्य बना के रखिए और हमारे चैनल से जुड़े रहिए। तो आइए हम लोग पढ़ाई शुरू करते हैं। A merchant named Dayanand lived in Pataliputra. एक दयानंद नाम का व्यापारी पटना में रहता था। He had a servant whose name was Vikas. उसका एक नौकर था जिसका नाम विकास था। Vikas was handsome and intelligent. Vikas सुंदर और बुद्धिमान था। He was an orphan boy but he had a lot of dreams in life. वह एक अनाथ बच्चा था लेकिन वह अपने जीवन में बहुत बड़े बड़े सपने देखता था, बहुत बड़े बड़े ख्वाब देखता था। He wanted to be a rich man. वह बहुत ही अमीर आदमी बनना चाहता था। He used to build castles in the air. वह हवा में ही सपने बुनता था और अपना एक ख्वाबों की दुनिया बनाता था। He had a habit to speaking while dreaming. वह जब सपने देखता था तो उसे सपने में बोलने की आदत था। One day Vikas was half asleep. एक दिन विकास अर्धनिंद्रा में सोया हुआ था, मतलब पूरी तरह नहीं सोया था। He saw a dream, और वह एक ड्रीम, एक सपना देख रहा था। He has become rich. वह अमीर हो गया है। He has a big mansion and Dayanand is his servant. उसके पास एक बड़ी हवेली है, बहुत बड़ा महल है और दयानंद जो उसका मालिक है वह उसका नौकर है, ऐसा वो सपना देख रहा था। ही ऑर्डर्स दयानंद, वह दयानंद को आदेश दे रहा है, come here Dayanand and press my legs, कि दयानंद यहाँ आओ और मेरे पैरों को दबाओ। By chance Dayanand was passing from there. अब संजोगवश दयानंद वहीं से गुजर रहा था। He heard Vikas order. वह विकास का आदेश सुना। He could not bear this insult. वह इस तरह की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सका। He woke him up, और उसने उसको जगा दिया, उस बच्चे को जगा दिया। He insulted Vikas in front of other servants. और उसने विकास का अपने दूसरे नौकरों के सामने इंसल्ट कर दिया, उसका बेइज्जती कर दिया। He was thrown out of the house, और उसको अपने घर से बाहर निकाल दिया।
यहाँ पे आप देख रहे हैं। और इसके आगे देखते हैं, After this incident Vikas left the place. इस घटना के बाद विकास उस जगह को छोड़ देता है। He reached a strange place after some days. कुछ दिनों बाद वह एक अनजान जगह पे पहुंच जाता है। He saw a hermit under a tree. वह एक साधु को एक पेड़ के नीचे बैठा हुआ देखता है। He went near him, he bowed down with folded hands. वह उसके सामने जाता है और अपने हाथों को, अपने सिर को झुका के उनको प्रणाम करता है। The hermit asked, तो साधु उससे पूछता है, Who are you and what do you want? तुम कौन हो और क्या चाहते हो? I am Vikas, I want to be rich. मैं विकास हूँ और मैं अमीर बनना चाहता हूँ। I have been insulted by Dayanand. मैं दयानंद के द्वारा बेइज्जती किया जा चुका हूँ। He should fall on my feet and say sorry. वह मेरे पैरों पे गिर जाए और मुझसे माफ़ी मांगे। ऐसा वो बोल रहा है कि ऐसा हो तो मुझे अच्छा लगेगा। Work hard if you want to be rich. वह साधु उसे बतलाता है कि अगर तुम अमीर बनना चाहते हो तो कड़ी मेहनत करो। It will take a long time. ऐसा करने में, इस प्रकार से अमीर बनने में मुझे बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। This is the right way to earn money, name and fame. कि यही सही रास्ता है पैसा, नाम और शोहरत कमाने का। I want to be rich soon. मैं बहुत जल्द ही अमीर बनना चाहता हूँ। There is no shortcut to success. सफलता पाने का कोई छोटा मार्ग नहीं होता। इस बात को आप लोगों को भी ध्यान रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। There is no shortcut to success. ज़्यादातर लोग शॉर्टकट अपनाते हैं सफल होने के लिए, जल्दी अमीर बनने के लिए, तो आप लोगों को भी ये चीज़ नहीं करना है। इसीलिए ये लाइन लिखा गया है, no shortcut to success. Success, सफल बनने के लिए कोई भी छोटा मार्ग, शॉर्टकट नहीं होता। If you choose any other way it will create a problem for you. अगर तुम कोई दूसरा रास्ता अपनाते हो तो यह तुम्हें कोई समस्या में डाल सकता है, कोई बड़ी समस्या में डाल सकता है। I want my dream should come true. मैं किसी भी तरह अपने सपनों को पूरा करना चाहता हूँ। You should grant me power that will make my dream come true. कि आप मुझे कोई शक्ति दे दीजिए कि मैं किसी तरह से अपने सपनों को पूरा कर सकूं। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये बच्चा साधु के सामने हाथ जोड़कर ये विनती कर रहा है। The hermit smiled and said, वो साधु जो रहता है वो थोड़ा मुस्कुराता है और कहता है, I am telling you ये मंत्र, मैं तुम्हें एक मंत्र बता देता हूँ। When you chant this mantra your dream will be fulfilled. जब तुम इस मंत्र का उच्चारण करोगे तो तुम्हारा सपना पूरा हो जाएगा। But you can use this mantra only 3 times. लेकिन तुम इस मंत्र को अपने जीवन में सिर्फ 3 बार ही उपयोग कर पाओगे। इसके आगे है, at night Vikas had to sleep in a rest house. रात में विकास जब अपने रेस्ट हाउस में सो रहा था, ही सो ए ड्रीम, उसने एक सपना देखा। Dayanand has come to him, Dayanand जो उसका मालिक था वह उसके पास आ गया है। He is saying sorry for his mistake, और वह बोल रहा है, अपनी गलती की क्षमा मांग रहा है। He is also requesting Vikas to marry his only daughter, और वह उससे आग्रह भी कर रहा है कि उसकी एक लौती बेटी से वह शादी कर ले। सडनली ही वोक अप, और अचानक ही वह जाग जाता है। ही चैंटेड द मंत्र, और वह उस मंत्र को उच्चारण करता है जो उसको साधु ने दिया था। In the morning Dayanand come to the rest house, और सुबह में दयानंद रेस्ट हाउस में आ जाता है। He went to Vikas and said, वह विकास के पास गया और बोला, son forgive me for my mistake, कि बेटा मुझे माफ़ कर दो मेरी गलतियों के लिए। My daughter Shobha wants to marry you, मेरी बेटी शोभा तुमसे शादी करना चाहती है। If you accept this proposal I shall be very happy, यदि तुम्हें यह प्रस्ताव पसंद है तो मुझे बहुत खुशी होगी। Vikas dream came true, Vikas का सपना पूरा हो गया। He married Shobha and started living a luxurious life, वह शोभा से शादी कर लेता है और बहुत ही ऊंची जीवन जीने लगता है। He had become the owner of Dayanand's whole property, वह दयानंद के पूरी संपत्ति का मालिक बन जाता है। All the servants had to obey his order, उसके जितने भी नौकर होते हैं सभी उसके ऑर्डर को मानने लगते हैं। They were jealous to see the life style of Vikas, वे सभी उसके जीवन शैली को देखकर जलने लगते हैं, क्योंकि वो भी उसके साथ में पहले नौकर थे, अब ये मालिक बन गया है, तो जाहिर सी बात है जलन तो होगी ही। दयानंद सेड टू विकास, दयानंद जो उसका अब जो ससुर हो चुका है वह विकास से कहता है, servants do not like you because you got these things without labour, कि जितने भी सर्वेंट हैं यहाँ पे, जितने भी नौकर हैं, वो तुमको पसंद नहीं करते क्योंकि ये सारी चीज़ें तुमने अपनी मेहनत से नहीं पाई है। You should start a new business to prove your quality, तुम्हें अपने गुण को साबित करने के लिए एक नया बिजनेस शुरू करना चाहिए। When Vikas slept that night, जब विकास उस रात को सो रहा था, ही सो अनदर ड्रीम, उसने एक दूसरा सपना देखा। He has started a business of jewellery, उसने एक ज्वेलरी का बिजनेस शुरू कर दिया है। He became the richest man of that town, वह उस शहर का सबसे बड़ा, सबसे अमीर आदमी बन गया है। Vikas told Shobha about his dream, Vikas Shobha से अपने ड्रीम के बारे में बोलता है। शोभा बोलती है, Shobha said dream is dream, it never comes true, कि सपने तो सपने होते हैं, या कभी सच नहीं होते। शोभा ऐसा बोलती है। Vikas told Shobha about the mantra of hermit, तो विकास शोभा को उस हर्मित, उस साधु का मंत्र बतलाता है कि वो साधु हमें ऐसा मंत्र दिया हुआ है जिससे हम अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं।
He chanted the mantra, और वह उस मंत्र का उच्चारण करता है। Next day he took money from Dayanand and started the business of jewellery. वह अगले दिन दयानंद अर्थात अपने ससुर से पैसा लेता है और एक नया बिजनेस शुरू करता है ज्वेलरी का। Within two years he became the richest man of that town. और दो साल के अंतराल ही वह उस शहर का सबसे बड़ा, सबसे अमीर आदमी बन जाता है। His dream came true again, और उसका सपना फिर से सच हो जाता है। His competitors were troubled to see his success. उसके प्रतियोगी जो होते हैं उसके सफलता को देखकर समस्या में आ जाते हैं, उन लोग उन लोगों को परेशानी होने लगता है। They had a great loss in their business. उन लोगों को उसके व्यापार में बहुत ज़्यादा हानि होने लगता है। They started a rumour, और वे लोग एक अफवाह फैलाना शुरू कर देते हैं। Vikas sells inferior products. Vikas एक घटिया माल बेचता है, खराब प्रोडक्ट बेचता है। He does not pay taxes to the king, और वह राजा को कर भी नहीं चुकाता है, टैक्स भी नहीं चुकाता है। This is the cause of his success in business, और यही कारण है कि वह अपने बिजनेस में सफल हुआ है। He is cheating the people as well as the king. वह लोगों को धोखा दे रहा है जैसे कि राजा को भी धोखा दे रहा है। इसके आगे है the king of Pataliputra also heard this rumour. Pataliputra का राजा, पटना का जो राजा था, पटना का नाम पहले पाटलिपुत्रा था, तो पाटलिपुत्र का जो राजा था वह इस अफवाह के बारे में सुनता है। Vikas was summoned to the court, और विकास को बुलावा भेजता है अपने दरबार में उपस्थित होने के लिए। He was asked to pay taxes, otherwise he would be sent to jail. वह उससे कहता है कि या तो तुम टैक्स चुका दो, नहीं तो पकड़कर जेल भेज दिए जाओगे। It was a very difficult situation for Vikas. यह विकास के लिए बहुत ही कठिन समय था। That night Vikas saw a dream, और उस रात विकास एक और सपना देखता है। He has become the king of Pataliputra. वह पाटलिपुत्रा का राजा बन गया है। He punished all the people who spread this rumour. वह सभी लोगों को जो इस अफवाह को फैलाया था उन सभी लोगों को वह पनिश्ड कर रहा है, उसको सजा दे रहा है। Vikas told Shobha about the dream. विकास उस ड्रीम के बारे में शोभा को बतलाता है। Shobha became very happy. Shobha इस ड्रीम को सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है। शी सेड, और वह बोलती है, चैंट यू मंत्र, तुम मंत्र का उच्चारण करो। You will be king and I will be your queen. तुम राजा बन जाओगे और मैं तुम्हारी रानी बन जाऊंगी। No one will have courage to speak against you. कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा, किसी का भी इतना हिम्मत नहीं होगा कि वह तुम्हारे खिलाफ बोल सके। Vikas became silent and thoughtful. Vikas चुपचाप हो जाता है और कुछ सोचने लगता है। In the morning Vikas went to the hermit and requested. सुबह सुबह विकास हर्मित के पास पहुंच जाता है और उससे आग्रह करता है।
I don't want to use the mantra third time, मैं इस मंत्र को तीसरी बार उपयोग नहीं करना चाहता। Please make the mantra powerless, कृपया करके इस मंत्र की शक्ति को शक्तिहीन कर दीजिए, इसमें वो पावर रहने मत दीजिए। Vikas return and said to Shobha, Vikas वापस आ जाता है और शोभा को बतलाता है, I had gone to the hermit to make the mantra powerless, मैं उस साधु के पास गया था इस मंत्र को शक्तिहीन करने के लिए। I do not want to be the king of Pataliputra, मैं पाटलिपुत्रा का राजा नहीं बनना चाहता। I do not want money without labour, मैं बिना मेहनत किए कोई पैसा नहीं कमाना चाहता। It always creates problem in life, यह हमेशा ही जीवन में कोई ना कोई समस्या खड़ा करते रहता है। I shall pay the taxes, मैं सारे टैक्स चुका दूंगा। Vikas sold all his property, he paid the taxes, वह अपनी जितनी भी धन दौलत था वह सबको बेच दिया और टैक्स को चुका दिया। He left the town with a small amount, और कुछ पैसे रखकर वह उस शहर को छोड़ देता है। He started a new life in another town, और वह एक दूसरे शहर में एक नए तरीके से अपनी ज़िंदगी का शुरुआत करता है। Rest of his life he lived happily with his wife, और अपनी बची हुई ज़िंदगी को अपनी पत्नी के साथ वह खुशी-खुशी जीता है। यहाँ पे चैप्टर समाप्त हो जाता है। यहाँ पे कुछ कठिन वर्ड दिए हुए हैं, आप इसको पढ़कर याद कर लेंगे और देखते हैं इसमें और क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। ये है इस चैप्टर का मेन क्वेश्चंस। यहाँ पे आप देख रहे हैं बच्चों ने इसे बनाने की कोशिश किया है, शायद स्कूल में बतलाया गया होगा। और क्वेश्चन नंबर थ्री में, क्वेश्चन नंबर टू में अरेंज द सेंटेंस, इस सेंटेंस को कहानी के अनुसार सजाना है, जो कि यहाँ पे बनाया हुआ है। थ्री टू वन इस तरह से लिखा हुआ है। Dayanand had a servant named Vikas, Dayanand के पास एक नौकर था जिसका नाम विकास था। तो यहाँ पे इस तरह से फर्स्ट में आया हुआ है, तो ये मैंने चेक कर लिया है, ये सब सही है। यहाँ से आप बना सकते हैं इसको। और इसके आगे देखते हैं, यह question number three write true false, यहाँ पे ट्रू फॉल्स बनाया हुआ है, तो इसमें से लगभग सब सही है, एक तो सिर्फ गलत है। Vikas chanted the mantra three times, ये ट्रू किया गया है, ये ट्रू नहीं है, फॉल्स है। मैं इसका भी आंसर आपको दूंगा। और फोर नंबर में यहाँ पे हु सेड टू होम इस तरह का दिया हुआ है, ये भी लगभग यहाँ सही है, सिर्फ ये जो है यहाँ पे विकास लिखा हुआ है, यहाँ पे हरमित लिखा हुआ होना चाहिए था। और इसको भी मैं आपको बना के दूंगा आंसर में। और क्वेश्चन नंबर फाइव में इसमें भी आपको मिल जाएगा। इसके आगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ तक है और question number six complete it, यहाँ पे जो भरा हुआ है आप देख रहे हैं, ये मैंने चेक कर लिया है, ये सब सही है, आप इसमें से भर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन में इसमें भी मैंने चेक कर लिया है और ये सारे सही है। यहाँ से आप देख रहे हैं ये सब सब सही है। इस चैप्टर में कुछ ज़्यादा ही क्वेश्चंस दिया हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को इसके आंसर बना के दिखाता हूँ।
यह चैप्टर 8 का question answer. Answer this questions. What was the habit of Vikas? Vikas had a habit of the speaking while dreaming. Why did Dayanand insult Vikas? Dayanand insulted because while seeing a dream he ordered his master Dayanand to press his legs. By chance Dayanand heard Vikas' order and felt badly humiliated. How did Vikas greet the hermit? Vikas bowed down with folded hands to greet the hermit. What is the right way to earn money? Working hard in any occupation or profession is the right way to earn money. What happened with Vikas in rest house? In the rest house, Dayanand came to him and begged him for his forgiveness. He also requested him to marry his daughter Shobha. How did Vikas pay the taxes? Vikas sold all his property and paid the taxes. Question number 3. Question number 2 का आंसर वीडियो में ही बतला दिया गया है, उसमें जो आंसर दिया गया है वही सही है, इसीलिए मैंने यहाँ पे उसका आंसर नहीं दिया है। क्वेश्चन नंबर 3 में ट्रू फॉल्स दिया गया है, यहाँ पे मैंने डायरेक्ट इसका आंसर दे दिया है, आप इसको देखकर अपने बुक में ट्रू फॉल्स टिक लगा सकते हैं। और question number 4, who said to whom, किसने किससे कहा, इसका आंसर मैंने यहाँ पे डायरेक्ट दे दिया है, आप इसको देखकर अपने बुक में लिख सकते हैं। और question number 5, fill in the blanks, articles से भरने के लिए यहाँ बोला गया है, तो मैंने इसका भी आंसर दे दिया है, आप यहाँ से इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 जो है वो वीडियो में जो बतलाया गया है वो आंसर सही है, इसीलिए मैंने 6 का आंसर यहाँ पे नहीं दिया है। क्वेश्चन नंबर 7 मैच कॉलम मैच करने के लिए दिया गया है, प्रोवर्ब, यहाँ पे मैंने डायरेक्ट इसका आंसर दे दिया है, आप इसको देखकर अपने बुक में मैच कर सकते हैं। और यहाँ पे चैप्टर 8 पूरी तरह समाप्त हो जाता है। हमारे चैनल से जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, मैं उन सबको एक आवश्यक सूचना दे दूं कि हमारे इस चैनल से जल्द ही मोटिवेशनल वीडियो शुरू होगी, जो स्टूडेंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा और सबके लिए ज़रूरी होगा। इसके लिए मैं एक सेटअप तैयार कर रहा हूं और लगभग वो तैयार हो चुका है। हमारे इस वीडियो से आपको थोड़ा भी मदद मिलता है तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और हमारे साथ लगातार बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।